Hello friends, welcome to my channel that is Risu blog. And आज बनाएँगे ये laal saag का रेसिपी और मैं इसमें थोड़ा सा ऐड करूँगी उसको कैसे धोना है, how to wash this, because इसमें बहुत ज़्यादा डर्ट भी लग रहे थे। तो सबसे पहले रूट्स को ऐसे ही आता है कम्प्लीटली, तो उसको रूट को ऐसे कट करके एक बड़े से कंटेनर में पानी ऐड करके आपको एंटायर जो लीव्स है उसको लेना लेना है, because उसमें वीड्स होते हैं, उसको चुन भी चुनना है और वॉर्म्स भी होते हैं ब्लैकिश कलर के, मैं आपको दिखाऊंगी जूम करके। तो उसको भी आपको चार पांच बार तो मिनिमम wash करना है, because नहीं तो घास भी आएंगे और वॉर्म्स ब्लैकिश, ये देखिए फ्रेंड्स ये ब्लैक कलर के वॉर्म्स भी आएंगे। तो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट is आपको you have to wash it. तो मैं ऐसे एक स्ट्रेनर से ऐसे wash कर लूँगी और ऊपर जो भी घास वगैरह भी है उसको भी चुन लूँगी प्रॉपरली। तो अभी प्रोसेस शुरू करेंगे। अभी मैं कढ़ाई में एक बड़े चम्मच ऑयल लेके मैं एक बड़ा साइज्ड ऑनियन को चॉप करके स्लाइसेस में ऐड कर ली हूँ और चार पांच लहसुन की कलियाँ उसको भी क्रश करके अभी सौटे होने दूँगी, ऑयल में फ्राई होने दूँगी। थोड़ा सा गोल्डन ब्राउनिश कलर चेंज हो जाएगा तब मैं देखिए ये साग को प्रॉपरली wash कर चुकी हूँ चार पांच बार, अभी भी पानी में रखी हूँ और उसको पानी थोड़ा थोड़ा बहुत ऐसे सोक करके मैं अभी ऐड कर लूँगी कढ़ाई में फ्रेंड्स। तो हमारा ये परफेक्ट कलर भी हो गया है, ऑनियन और ये लहसुन दोनों अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। एंड ये laal saag है तो उसका कलर एकदम रेडिश होता है, चावल के साथ खाने से बहुत अच्छा लगता है, आप चपाती के साथ भी खा सकते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा ही हेल्दी होता है, इसको चौलिया भी बोलते हैं, Red Amaranth leaves भी बोलते हैं फ्रेंड्स। एंड हमारा प्याज बन गया है ऑलमोस्ट रेडी, अभी इसको अच्छे से मैं ऐड कर लूँगी फ्रेंड्स। तो देखिए अभी ये स्टेज में मैं भी जो भी साग सोक कर चुकी हूँ उसको धीरे धीरे करके इस कढ़ाई में ऐड करती रहूँगी। और एकदम से ये जब फ्राई हो जाता है उसका मतलब दिखता तो है बहुत लीव्स ही है, तो ऑब्वियसली उसका मतलब क्या होता है बहुत ज़्यादा ही कम हो जाता है क्वांटिटी वाइज। तो जब सौटे हो जाते हैं सॉफ्ट हो जाता है, इट्स लाइक वेरी क्वांटिटी अपना बहुत रिड्यूस हो जाता है। लगभग जैसे अभी हंड्रेड परसेंट अभी आप डाल रहे हैं, कढ़ाई फुल हो जा रहा है तो ऑलमोस्ट टेन परसेंट ही आपको दिखेगा, बहुत कम। तो फ्राई होने के बाद और उसका टेक्सचर कलर बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा और बहुत हेल्दी भी होता है फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करिएगा। तो दिस इज़ द रेसिपी, मैं पहले भी शेयर की थी बट ये मेरा मेन इंटेंशन था उसको wash करने का तरीका, वो उसको थोड़ा सा हाईलाइट करना था फ्रेंड्स। तो जब भी बनाएं इसको अच्छे से wash करें, वो ब्लैकिश कलर का वॉर्म्स मैं दिखाई हूँ और बहुत सारे वीड्स भी हो जाते हैं, मतलब घास वगैरह भी होते हैं उसके साथ, तो उसको चुनना बहुत इम्पोर्टेंट होता है।
एंड जब भी ये ट्राई करें you have to clean it wash it thoroughly तब भी ट्राई करें। और इसमें फ्रेंड्स कुछ भी मसाला वगैरह कुछ भी नहीं, सिंपल थोड़ा सा आपके टेस्ट अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर लीजिए और ये बस बन के रेडी हो जाएगा फ्रेंड्स। देखिए हो गया ना, और लगभग रिड्यूस अपना क्वांटिटी वाइज और और ज़्यादा ही, ये तो बस आई थिंक टेन परसेंट हुआ है और नाइन्टी परसेंट होना है, बहुत ज़्यादा कम हो जाता है उसका क्वांटिटी सौटे होने के बाद। तो दिस इज़ स्पेशलिटी. अभी इसमें तो जनरली लीफी वेजिटेबल्स में ज़्यादा सॉल्ट तो होते हैं नेचुरली, बट हाँ आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत ऐड कर सकते हैं। बहुत कम प्रेफर करती हूँ साग में ऐसे सॉल्ट ऐड करना, एंड बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है फ्रेंड्स। और अभी तो और ज़्यादा क्वांटिटी उसका रिड्यूस हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर हाँ, चैनल अच्छा लगा हो आप लाइक कर लीजिए एंड शेयर कर लीजिए एंड कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को भी क्लिक कर लीजिए ताकि आप मेरा ऐसा कोई भी वीडियोस, ऐसे टिप्स कैसे क्या वॉश करना है मिस ना करें। और बेहतरीन रेसिपीज़ के लिए भी आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं, लाइक करें। And yes friends, this is the final look. बहुत ज़्यादा यम्मी और हो गया ना उसका quantity reduce magic. Love you all friends, see you all.